जिस घर में हम रहते हैं, वहां डरावने स्वपना में, या रोता हुआ आवाज आए, या जलता हुआ व्यक्ति देखे, या पाहड से गिरते हुए, पाहड से गिरते हुए, देखा न, या आपने आप पर कोई बार कर रहा है, पीछा कर रहा है, बच्चे के रोने के आवाज सुनाई दे समयना चाहिए उस इस्तान पर आवश्य में अकाल म्रत्यों से मरा हुआ प्रेतात्मा है गायत्री मंत्रों जल अयमंत्रित करके इनके उपर छिड़का बोलने की सक्ति आए एक और उपाय बता रहा हूं जो लोग बीमार रहते हो वह अपने बाई तरफ तामे के वरतन में पानी में गंगाजल डालकर सोया करें जो लगातार बीमार रहते हैं और वह जल सुवे में फलस में डालते हैं ऐसा आप करते हैं तो आपको निरंतर जो बीमारी घेरे रखी है और यह तकब होता है जिस घर में प्रेत बादा होती है तो रात्री में यह उपाय करेंगे तो निश्चित उस प्रेत बादा के प्रक आदे